आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Chemistry Avi में। यह आपका पॉलीमर का फोर्थ वीडियो लेक्चर है। लास्ट वीडियो में हम मैंने मेलामाइन तक आपको पढ़ाया था। मेलामाइन का यूसेस आपको पूछा था कि क्या है, तो आपको कमेंट में डालने के लिए बोला था। ठीक है, अगर किसी ने नहीं डाला है और आप ये वीडियो देख रहे हो डायरेक्ट, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, जो मेलामाइन है उसका यूज़ किया जाता है, जो बोर्ड होता है, वाइट बोर्ड रहता है, उसके ऊपर जो थीन प्लास्टिक लेयर रहता है वो जो चढ़ाया जाता है वो मेलामाइन का बना जाता है। तो आपके बोर्ड वगैरह बनाने के लिए यूज़ किया जाता है मेलामाइन का। तो हम लोग ये वीडियो में देखते हैं क्या क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग ज़्यादा करके प्लास्टिक्स वगैरह के बारे में पढ़ेंगे। हम लोग copolymerization रिएक्शन पढ़ने वाले, मतलब यहाँ पे आपका दो कंपाउंड को यूज़ करके, दो अलग-अलग कंपाउंड को यूज़ करके रिएक्शंस कर रहे हैं। और जो दो कंपाउंड है उसके अंदर आपको सिंपल सा क्या करना है, डबल बॉन्ड शिफ्टिंग करना है और आपका रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगा। इतना सिंपल सा यहाँ पे रिएक्शंस आप करोगे। तो देख सकते हो या यहाँ पे आप वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन लिया, यहाँ पे डबल बॉन्ड को यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, ये जो डबल बॉन्ड है इसके साथ सिंगल बॉन्ड बना देगा और ये डबल बॉन्ड आगे शिफ्ट हो जाएगा। मतलब ये जो चेन है आपका कंटिन्यू इस तरीके का आगे फॉर्म होते जाएगा, N number of compound form हो जाएगा। ये जो स्टायरीन है, स्टायरीन से जो कंपाउंड बनता है वो होता है आपका buna s. हम लोग buna n के बारे में भी पढ़ेंगे। यहाँ पे स्टायरीन यूज़ किया है तो buna n, और जो आपका रबर में मेन कंपोनेंट यूज होता है वो यही है वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन। तो वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन लिया, स्टायरीन के साथ रिएक्ट किया, स्टायरीन जब रिएक्ट करेगा तो क्या करेगा, आपका फॉर्म होगा buna s. तो आप देख सकते हो ये डबल बॉन्ड यहाँ पे चला गया, आप देख सकते हो ये डबल बॉन्ड यहाँ पे, ये जो डबल बॉन्ड है इसके साथ सिंगल बॉन्ड बना दिया, मतलब इधर का डबल बॉन्ड यहाँ पे देख सकते हो आप सिंगल बॉन्ड बन गया, ये डबल बॉन्ड है आगे जाके शिफ्ट हो जाएगा और ये N number of compound form हो जाएगा। This is buna N. Okay, आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, रबर जो होता है वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है natural rubber, दूसरा होता है synthetic rubber. natural rubber जो होता है वो आपको पेड़ वगैरह के लेटेक्स से मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये लेटेक्स को कलेक्ट कर रहे हैं और इस लेटेक्स को आप लोग यूज करके क्या फॉर्म करोगे, natural rubber. और synthetic rubber क्या होता है, ये जो टायर्स वगैरह रहते हैं synthetic rubber होते हैं, इसके अंदर आप केमिकल कंपोनेंट यूज करते हो और उससे यहाँ पे कंपाउंड फॉर्म करते हो। तो natural rubber में हम लोग जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आइसोप्रीन यूज़ किया, वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सी एच थ्री है। सिंपल सा क्या करोगे, डबल बॉन्ड शिफ्टिंग करो, ये डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, ये डबल बॉन्ड इसके साथ सिंगल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, ये डबल बॉन्ड आगे जाके सिंगल बॉन्ड बनाएगा और कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर फॉर्म होगा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, natural rubber. सिर्फ आप क्या कर रहे हो, नेटवर्क फॉर्म कर रहे हो और डबल बॉन्ड शिफ्टिंग कर रहे हो, न्यू कंपाउंड फॉर्म कर रहे हो। ये आपका हो गया natural rubber जो हम लोग ने पीछे वाले कंपाउंड से फॉर्म किया। इस तरीके का शिफ्टिंग करके ये कंपाउंड आपका फॉर्म होगा।
ओके, आगे देखते हैं हम लोग volcanic rubber, vulcanisation of rubber. Vulcanisation मतलब क्या होता है, उसके अंदर आप सल्फर मॉलिक्यूल डाल दोगे तो सल्फर का परसेंटेज जितना ज़्यादा रहेगा आपका रबर का हार्डनेस उतना ही ज़्यादा होगा। तो depend on percentage of sulphur आपका हार्डनेस डिसाइड होता है रबर का कि कितना हार्ड या फिर कितना सॉफ्ट होगा। जैसे आप नॉर्मल जो रबर यूज़ करोगे घर, इरेजर वगैरह, उसके अंदर जो सल्फर का कंटेंट बहुत ही कम रहता है, लेकिन आपके टायर्स वगैरह देखोगे उसके अंदर सल्फर कंटेंट बहुत ज़्यादा रहता है। जितना ज़्यादा सल्फर कंटेंट उतना हार्डनेस रबर का इंक्रीज हो जाएगा। तो टायर्स वगैरह भी आपके किससे बनते हैं, नेचु-, रबर से बनाए जाते हैं। Then PolyAcrylonitrile कंपाउंड का हम लोग ने देखा था, तो वो एक्रिलोनाइट्राइल से हम लोग कंडेंसेशन करके PolyAcrylonitrile बनाते हैं। ये हम लोग ने एक सेकेंड वीडियो में ही देखा था एडिशनल में, ये डबल बॉन्ड ब्रेक होगा सिंगल बॉन्ड में और आपका आगे और पीछे चेन फॉर्म हो जाएगा। देन हम लोग synthetic rubber की तरफ जाते हैं। ये जो एक्रिलोनाइट्राइल वाला है वो आगे काम आएगा, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था। Neoprene and buna N, okay, neoprene and buna N ये जो है आपका इंपॉर्टेंट है। Neoprene से आपके इस तरीके के गैस्केट बनते हैं एंड buna n से आपके ये जो, अ, स्विमिंग पूल वगैरह में आप जैकेट्स वगैरह पहनते हो वो बनाने के लिए यूज़ किया जाता है buna n. और buna n बनाने के लिए एक्रिलोनाइट्राइल का यूज़ होता है, इसके लिए एक्रिलोनाइट्राइल का रिएक्शन मैंने वापस आपको दिखाया। तो यहाँ पे आप देखो Neoprene बनाने के लिए क्या यूज़ करते हैं, क्लोरोप्रीन। यहाँ पे आप जो सी एच थ्री यूज़ कर रहे थे आप natural rubber में, वहाँ पे क्या आ गया, क्लोरीन। तो two chloro one comma three buta one comma three buta one comma three diene use किया। यहाँ पे आप जो क्लोरोप्रीन है इसमें डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये डबल बॉन्ड आगे जाएगा, मतलब आपका ये एक डबल बॉन्ड यहाँ फॉर्म होगा और बाकी आपका स्ट्रेट चेन बनते जाएगा, मतलब ये आपका नेटवर्क इस तरीके से आगे बढ़ते जाएगा और N number of compound form हो जाएगा। Neoprene है, यहाँ पे आप लोग ने क्या किया, सी एच थ्री की जगह सी एल यूज़ किया, मतलब क्लोरोप्रीन यूज़ करोगे तो आप क्या बना सकते हो, Neoprene बना सकते हो। ठीक है, buna n देख लेते हैं। देखो एक्रिलोनाइट्राइल लिया मैंने, क्या बताया था, एक्रिलोनाइट्राइल का यूज आएगा और one comma three butadiene, double bond यहाँ जाएगा, ये डबल बॉन्ड इसके साथ सिंगल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड आगे शिफ्ट होगा और आपका क्या बन जाएगा, buna n. Buna n का यूज क्यों किया जाता है, मैंने बताया आपके जो स्विमिंग पूल के, अ, जैकेट्स होते हैं वो बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। जो स्कूबा डाइवर्स होते हैं उन लोग जो जैकेट पहनते हैं वो आपका किससे बनाया जाता है, buna n से बनाया जाता है। तो buna n में one comma three butadiene and acrylonitrile और buna s में one comma three butadiene and styrene use किया जाता है। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much, आप लोग मेरे साथ वीडियो में बने रहे। Thank you so much.